हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Holi Special dahi vada. Dahi vada मैंने बनाया है फूल गोभी का। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी भिगोई हुई उड़द की दाल, दो टुकड़े अदरक के, दो हरी मिर्च, इन सबको हमने पीस लिया है। मसाले के लिए हमने लिया है भुनी हुई जीरा, काली मिर्च, लाल मिर्च, सफ़ेद नमक, चाट मसाला, काला नमक, इन सबको हम पीस लेंगे। अब हम यहाँ पर फूल गोभी को अच्छे से साफ़ करके इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। अब हम यहाँ पर पिसी हुई उड़द दाल में कद्दूकस किया हुआ फूल गोभी, नमक और खाने वाला मीठा सोडा मिलाएँगे अच्छी तरह से। नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से अपने हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि फूल गोभी अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम गरम तेल में अपने बड़े को तल लेंगे। हमारे गोभी के बड़े तल चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने एक बाउल में पानी लिया है। उस पानी में फूल गोभी को मैंने, फूल गोभी के बड़े को मैंने डाल दिया है। यहाँ पर मैं दही ले रही हूँ। दही में मैंने दो चम्मच चीनी मिक्स कर दिया है। अब हम एक प्लेट लेंगे। दही बड़े को हम पानी से निचोड़ कर अपने प्लेट पर निकाल कर रखेंगे। अब हम यहाँ पर फेंटी हुई दही ऊपर से डालेंगे। अब हम यहाँ पर इमली की चटनी ऊपर से डालेंगे।
और हमने जो मसाला तैयार किया था, वो मसाला डालेंगे। हमारी बिल्कुल सॉफ्ट गोभी की दही बड़े बनकर तैयार हैं। फ्रेंड्स, आप इसे खाइए। होली पर आए हुए अपने मेहमानों को भी खिलाइए और अपनी तारीफ़ें पाइए। वो भी पूछेंगे कि आपने ये dahi vada आखिर किस चीज़ से बनाया है। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।